Friends, कई बार हमें अपने life में इस तरह के sentences बोलना होता है, जहां कहते हैं, कि किसी को कोई काम करना ही चाहिए, यानि यहां पर हम किसी को advice करते हुए, obligation की बात करते हैं, यानि किसी इनसान को कोई काम करने के लिए force करते हैं, कि उसको ये करना ही चाहिए, तो आएए देखे Friends के इ subject, should have to, के साथ जब आप work का fresh form लिखते हैं, तो इस तरह के sentences का मतलब होता है, ही चाहिए, जैसे, आपको English सीखना ही चाहिए, तो इस sentence के लिए आप कहेंगे, आपको यहां ठहरना ही चाहिए, अगर आपको कहना हो कि उसे अपनी भाई की मदद करनी ही चाहिए, तो इस sentence के लिए आप कहेंगे, उसे कुछ करना ही चाहिए, तो फ्रेंट सा आपने के लिए, तो इस तरह के sentences को बोलने के लिए आप सुड है तो का इस्तिमाल करके अपने sentences को बोलेंगे, फ्रेंट्स अगर वागए आपको यह concept समझ में आया, तो क्या इस topic पर दो sentences comment box में लिखेंगे, सिर्फ दो sentences comment box में लिखेंगे और मैं चेक करके बताऊंगा कि आपने सही सीखा या घलत, फिर मिलेंगे कुछ और अच्छे lessons के साथ अब तक के लिए, बाई!